दोस्तों JKSSB class fourth यानी MTS मल्टीटास्किंग के बारे में आज की इस वीडियो में बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट डिस्कशंस होने जा रही हैं। तो मैं चाहूँगा कि आप इस वीडियो को एंड तक देखें और इस वीडियो को स्किप ना करें, इस वीडियो को फुल तक देखें। लेकिन वीडियो में सबसे पहले अपना डिस्कशन आगे बढ़ाने से पहले मैं चाहूँगा कि आप सबको पहले मैं विश करता हूँ सबसे पहले ईद मुबारक। और इसके साथ में ही दोस्तों मैं चाहूँगा कि अगर आप इस यूट्यूब चैनल पे पहली बार आएँ तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको आ, हमारे सोशल मीडियाज़ के लिंक्स मिल जाएंगे। आप हमारे सोशल मीडिया पे जाके फॉलो करें। मोस्ट इम्पॉर्टेंटली आप मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब टेलीग्राम चैनल पे आ, मैं हर एक अपडेट आपके साथ यहाँ पे शेयर कर देता हूँ। जो भी कोई अपडेट होता है तो मैं यहाँ पे आपके साथ हर एक वो अपडेट शेयर कर देता हूँ। तो इसलिए आप टेलीग्राम चैनल को ज़रूर ज्वाइन करें। तो चलिए अपना डिस्कशन आज का स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं। देखिए, क्लास फोर्थ मल्टीटास्किंग के बारे में आ, सबसे पहला एक जो डाउट है कैंडिडेट्स के मन में, पहला डाउट तो ये है कि आ, कुछ बच्चों के नाम अभी, कुछ बच्चों की लिस्ट अभी पेंडिंग है, ठीक है, ठीक है, मतलब कुछ बच्चे अभी ऐसे हैं जिनका जिनका अभी सिलेक्शन लिस्ट मतलब बाकी है, जिनकी सिलेक्शन लिस्ट अभी JKSSB के पास ही है या फिर JKSSB से होके वो सेक्रेटरीट में गई है और सेक्रेटरीट से अभी तक वो यहाँ नहीं आई है, आपकी रेस्पेक्टिव डिपार्टमेंट्स को फॉरवर्ड नहीं की गई है। तो उनको क्या करना चाहे, उन सभी एस्पिरेंट्स को क्या करना चाहे, उनके पास ऑप्शंस क्या है, मतलब अब क्या हो सकता है। देखिए, पॉसिबिलिटी तो मुझे मैक्सिमम यही लग रही है कि within within twenty twenty five days जितने भी क्लास फोर्थ की पेंडिंग जो मतलब सिलेक्शन लिस्ट है या जो भी आ, मतलब उनमें डाउट्स थे सिलेक्शन लिस्ट में, तो एक तो आ, उसको क्लियर करके जो है वो आउट कर दिया जाएगा, शेयर कर दिया जाएगा। एक चीज़ तो उसको पब्लिक डोमेन में लाया जाएगा। या इसके अलावा दूसरी चीज़ कि जिसका आप मान लो कोई आ, मतलब कोई डॉक्यूमेंट्स को लेके कोई आ, मतलब रिकमेंडेशन विदहेल्ड है, तो आ, अब कुछ कैंडिडेट्स ऐसे हैं जिनका कैटेगरी का रिकमेंडेशन विदहेल्ड है, किसी का कैटेगरी पहले था वो मतलब किसी की कैटेगरी थी तो वो आ, उसके बाद उसकी कैटेगरी एक्सपायर हो गई है, अब उसने दूसरी रिन्यू कराई है, तो उस पर जो है वो इशू बन गया है उन कैंडिडेट्स के लिए, एस्पिरेंट्स के लिए। तो इसी तरह से बहुत सारे ऐसे एस्पिरेंट्स हैं जिनका मतलब बहुत सारे इनका रिकमेंडेशंस विदहेल्ड है, तो उनको क्या है। देखिए, जहाँ तक बात है आपकी रिकमेंडेशन की अगर JKssb को लगा कि थोड़ा सा भी आपकी आपकी कैटेगरी में गड़बड़ है, थोड़ा सा भी आपकी कैटेगरी में कुछ ऊपर नीचे है, तो आपकी रिकमेंड आपकी आ, मतलब जो आ, आपका जो नाम है वो उस लिस्ट से जो है वो बाहर कर दिया जाएगा, आपका नाम कैंसिल कर दिया जाएगा। एक चीज़ तो ये। दूसरी चीज़ ये कि आप जिनकी कैटेगरी में ही रिकम मतलब विदहेल्ड है रिकमेंडेशन, तो कैटेगरी में भी देखा जाएगा कि किस हद तक इसमें मतलब डाउट है, कितना डाउट है। तो कोशिश तो यही की जाएगी कि भाई क्लियर करा दिया जाए। मान लीजिए कोई एसटी के एसटी कैंडिडेट है या एससी वाला है, तो अब उसमें वो यही चेक करेंगे कि भाई कितने लेवल का किस तरह का ये जो है वो रिकमेंडेशन है, कितना कितना जो है वो डाउटफुल है, तो उसी हिसाब से जो है वो JKssb एक्शन करेगी, JKssb जो है वो उनको आ, आ, बताएगी। अब मान लीजिए किसी का गड़बड़ी होगा, किसी ने ऐसे फालतू का बना लिया होगा, तो भाई उसके लिए मतलब JKssb को डाउट होगा कि नहीं यार ये तो पूरा डाउटफुल लग रहा है, तो उस केस में शायद डिले और हो सकता है। लेकिन अगर थोड़ा सा भी मतलब डाउट है, थोड़ा सा डाउट है, तो मतलब आपको टाइम और बुला लिया जाएगा, आपको बता दिया जाएगा कि आप अपनी रिकमेंडेशन क्लियर कराएं और उसके बाद आप जा सकते हैं। तो ये चीज़ करें आप, तो ये चीज़ जो है वो काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। बाकी यही है इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन कि बहुत जल्द विद इन 20-25 डेज सबका अपडेट निकल के आ जाएगा। बात करते हैं आपकी वेटिंग लिस्ट की, ठीक है। अब वेटिंग लिस्ट का ये है इशू दोस्तों कि आ, मैंने आपसे कहा था कि जब तक एक रिक्रूटमेंट का रूल है, जो रिक्रूटमेंट रूल है, रिक्रूटमेंट रूल के हिसाब से ये कहा गया था कि जब तक एक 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 पोस्ट के रिक्रूटमेंट कंप्लीट नहीं होती, ठीक है, मतलब एक पोस्ट की जो रिक्रूटमेंट है अगर वो कंप्लीट नहीं होती है तो तब तक जो है वो आ, आ, कोई भी वेटिंग लिस्ट जो है वो आउट जारी नहीं कर दी जाएगी, ठीक है। किसी भी तरह की कोई भी वेटिंग लिस्ट आउट नहीं होगी, ठीक है। तो ये एक रिक्रूटमेंट रूल है। अब आप जानते हैं कि भाई अभी अभी भी लटके हुए हैं कुछ सिलेक्शन लिस्ट के नाम, कुछ बच्चों के नाम लटके हुए हैं, अभी भी पूरा नहीं हुआ, तो अभी तो फ़िलहाल सवाल पैदा नहीं होता है वेटिंग लिस्ट का। हाँ, जब सबकी ज्वाइनिंग हो जाती है, कोई भी बच्चा पीछे नहीं रहता है, तो आ, उसके बाद ही जो है वो वेटिंग लिस्ट जारी कर दी जाएगी। अब JKssb की तो पूरी पूरी कोशिश रहेगी कि जो जिनमें जिन बच्चों के रिकमेंडेशन विदहेल्ड है, मान लीजिए कैटेगरी सर्टिफिकेट को लेके किसी ने फर्जी कैटेगरी बनाई है, तो मैं फॉर एग्जांपल बता रहा हूँ आपको, मिसाल के तौर पर किसी ने फ़र्जी बनाई है तो उस केस में क्या हो सकता है, JKSSB उस बच्चे को नोटिस भेजेगी कि भाई आप अपनी रिकमेंडेशन क्लियर कराओ, अगर आप रिकमेंडेशन क्लियर नहीं कराते तो फ़लाने डेट तक आपके बाद आपका नाम लिस्ट से निकाल दिया जाएगा। फिर मान लीजिए उसका नाम लिस्ट से निकाल दिया जाएगा, फिर मेरिट के हिसाब से देख लिया जाएगा उसी उसकी कैटेगरी में कौन बच्चा आ सकता है तो उसको रख दिया जाएगा। तो इसी तरह से वो करके तो जब तक वेटिंग लिस्ट क्लियर नहीं होगी तब तक वो चीज़ें जो है वो मतलब जब तक वो वो लिस्टें क्लियर नहीं होंगी तब तक वेटिंग लिस्ट का दूर दूर तक आने का कोई चांस नहीं है। तो बाकी उम्मीद तो यही लगाई जा रही है कि बहुत जल्द जो है वो आ, आ, ये मतलब वेटिंग लिस्ट आ, या बाकी फिर जितनी भी रिकमेंडेशंस विदहेल्ड हैं तो उनका रिकमेंडेशन क्लियर हो जाएगा, उम्मीद तो यही है दोस्तों। बाकी आ, मेरी तरफ से एक बार फिर से आ, मैं रिक्वेस्ट करूंगा आपसे कि आप अगर इस यूट्यूब चैनल पर पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। चलिए अभी के लिए दीजिए मुझे इजाज़त, मैं मिलूँगा आपसे बहुत जल्द एक नई और नई वीडियो और नए टॉपिक के साथ। खुदा हाफिज़।